Doctor Baba Saheb Ambedkar open university.
नमस्कार मित्रों, doctor Baba Saheb Ambedkar open university Ahmedabad के चैतन्य स्टूडियो में मैं सत, मैं सतीश कुमार पांडे आप सभी का स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। आज हम school of humanities and social sciences के अंतर्गत एमए प्रथम वर्ष हिंदी, जिसका कोड है एम एच डी टू, प्रश्न पत्र संख्या एक, जिसे हम आधुनिक कविता नाम से जानते हैं, उसका खंड एक है नवजागरण काव्य, इकाई तीन, भारतेंदु हरिश्चंद्र और मैथिलीशरण गुप्त की कविता की का, गुप्त की काव्य भाषा और शिल्प, जिसका यह शीर्षक है, उसके अंतर्गत भारतेंदु हरिश्चंद्र की काव्य भाषा और शिल्प पर बात आज हम करेंगे। मैंने पहले ही इस बात का जिक्र किया था कि इस इकाई के अंतर्गत जो खंड तीन हमारी इकाई है, इसके अंतर्गत भारतेंदु हरिश्चंद्र की काव्य भाषा और शिल्प के विषय में हम जानकारी प्राप्त करेंगे। सबसे पहले हम यह जानकारी प्राप्त करेंगे कि आखिर इसका, इस शीर्षक का, इस पाठ्य का उद्देश्य क्या है, क्योंकि सबसे पहले हम यह जानकारी अगर प्राप्त कर लेंगे तो हमें अच्छी तरह से इस इकाई को समझने में मदद मिलेगी। पहला उद्देश्य जो मेरी नज़र में आता है, जो आप लोगों के सामने मैं रखने की कोशिश कर रहा हूँ, कि भारतेंदु हरिश्चंद्र की काव्य भाषा की विशेषताओं का रेखांकन हम करेंगे इसमें कि आखिर वो कौन सी जो विशेषताएं हैं जो उनकी काव्य भाषा को अधिक प्रासंगिक, अधिक मजबूत बनाती हैं। दूसरी विशेषता है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र की जो शिल्पगत विशेषता है, जैसी कि मैं बात मैं हमेशा बोलता हूँ कि जो शिल्प के विषय में जो पिछली कक्षाओं में आप लोग इस बात का अध्ययन कर चुके होंगे कि शिल्प क्या होता है, मैं इस बात को छोड़ रहा हूँ कि भारतेंदु हरिश्चंद्र, मैं अपने मुद्दे पर आता हूँ कि भारतेंदु हरिश्चंद्र की शिल्पगत जो विशेषता है वो क्या है और खड़ी बोली हिंदी को लेकर भारतेंदु हरिश्चंद्र के मन में विचार क्या था, इसे समझने के लिए हम आप लोगों के सामने जो यह पीपीटी है इसको मैं रखने की कोशिश कर रहा हूँ।
एक बात और स्पष्ट कर दूं कि जो भारतेंदु युगीन जो भाषा थी वह तो ब्रजभाषा में मैं पिछली कक्षाओं में इस बात का जिक्र किया था, ब्रजभाषा थी, लेकिन खड़ी बोली भी कैसे उसको खड़ी बोली ने प्रभावित किया, खड़ी बोली कैसे उसमें अपनी जगह बनाई, इस सब का जिक्र हम आज की कक्षा में करेंगे। भारतेंदु युग के विषय में मैं आप लोगों को मैं बताया हूँ कि वह जो रीति काल के बाद का जो समय था वह भारतेंदु युग के नाम से जाना गया। भारतेंदु युग के बाद द्विवेदी युग आया। द्विवेदी युग महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर इस युग का नामकरण हुआ। भारतेंदु युग आधुनिक हिंदी साहित्य का प्रारंभ माना जाता है। चूँकि उस समय का जो साहित्य था वह कई बंधनों से बंधा हुआ था, तो भारतेंदु का जो समय था उसमें जो पूरा का पूरा जो साहित्य था वह आधुनिक साहित्य का एक प्रारंभ काल माना जाता है, एक संधि काल माना जाता है। यह जो काल था नवजागरण का साहित्य था। यह जो युग था नवजागरण के साहित्य का युग था। मैं नवजागरण की परिभाषा में बताया कि जब दो संस्कृतियों का के बीच जो टकराहट होती है तो उससे जो सकारात्मक जो भाव निकलता है वही नवजागरण है। नवजागरण में नए नए बोध हमें देखने को मिलता है। अगली अगर हम भारतेंदु युग को लेकर अगर हम बात करें कि राज तो राजनीतिक, आर्थिक एवं सामाजिक समस्याओं पर केंद्रित साहित्य की रचना हुई। राजनीति भी देखने को मिली उस समय, चूँकि हमारा देश गुलाम था। आर्थिक, हम आर्थिक रूप से काफ़ी पिछड़े हुए थे। सामाजिक समस्या, बहुत तरह की देश में सामाजिक समस्या थी, वह रूढ़िवादिता से लेके बाह्य आडंबर से लेके कुरीति से लेके धर्म का हो, धर्म का मुद्दा हो, सभी तरह के सामाजिक बंधन में हम बंधे हुए थे। तो इन सबों को लेकर राजनीतिक, आर्थिक एवं सामाजिक समस्याओं को केंद्र में रखकर उस समय साहित्य की रचना हुई। मध्यकालीन, मध्यकालीनता एवं आधुनिकता का जो संक्रमण काल है वह भारतेंदु युग में हमें देखने को मिलता है। इस युग में हमें अंतर्विरोध, काफ़ी विविधता तो दिखाई देती ही है, हमें अंतर्विरोध भी दिखाई देता है, हमें इसका भी सामना करना पड़ता है।
आगे मैं इस बात का ज़िक्र करूँगा। नवजागरण की जो चिंता व चेतना से जो संचालित भारतेंदु युगीन कविताएँ हैं, उसकी एक प्रकृति ही अलग है, उसकी बनावट ही अलग है। वह जनवादी प्रकृति के करीब काफ़ी नज़र आती हैं। मैं उदाहरण के रूप में कविताओं का ज़िक्र करूँगा आगे। छुआछूत का प्रश्न उठा, उठाया जाता है इस युग में। भारतेंदु खुद कहते हैं अपनी एक रचना में कि बहुत फैलाए हमने धर्म, बढ़ाया छुआछूत का कर्म। तो इस तरह की जो सामाजिक जो मुद्दे हैं, जो सामाजिक कुरीतियाँ हैं, भारतेंदु युग के साहित्य में इसकी काफ़ी बृहद रूप में इसे हम देख, देखते हैं। भारतेंदु युगीन जो कविताएँ विचार के साथ साथ हमें समाधान ढूंढती है, हमें बहुत तरह की विचार पैदा करती है, सोचने पे मजबूर करती है भारतेंदु युगीन कविताएँ। लेकिन सिर्फ़ प्रश्न नहीं ही करती है वो कविताएँ, उसका समाधान भी है। उसका है एक पंक्ति है कि रोवहु सब मिलके आवहु भाई हा हा, भारत दुर्दशा देखी न जाई। जो उस समय की जो तत्कालीन जो सामाजिक व्यवस्था थी, जो राजनीतिक व्यवस्था थी, उससे प्रभावित होकर, उससे प्रेरित होकर भारतेंदु हरिश्चंद्र ने रोवहु सब मिलके आहू, आवहु भारत भाई, जो यह भारत की दुर्दशा है देखी नहीं जा रही है। सामाजिक मुद्दे उठाते हैं, अपने राष्ट्रीयता की भावना भी इसमें कहीं ना कहीं नजर आती है। आगे हम अभी जिक्र कर रहे हैं इस बात का कि जो भक्ति का जो राष्ट्रीय स्वरूप है, भारतेंदु युगीन साहित्य का यह एक विशेषता है। चूँकि मध्यकाल और रीतिकाल में भी हमें इस तरह की चीज़ें देखने को मिलती है। वहाँ से भारतेंदु ने अपनी विषय वस्तु को बनाया है, अपनी कविताओं का विषय वस्तु बनाया है। हिंदी साहित्य में पहली बार भारत नाथ शब्द का प्रयोग मिलता है। जागहु भारत नाथ, वेगी जागहु अब जागहु। भारतनाथ की कल्पना भारतेंदु युगीन कविताओं में हमें सर्वप्रथम देखने को मिलता है। रसिकता और पीड़ा का विचित्र संयोग भारतेंदु युगीन कविताओं में, खास करके उनके कवित्व और सवैयों में हमें इसकी, इसको देखने को मिलता है। रसिकता, चूँकि रसिक प्रेम सौंदर्य को लेकर राजाओं को खुश करने के लिए, राजाओं जो दरबार में राजा रहते थे उनको खुश करने के लिए जो रसिकता, रसिक मिजाज की जो रचनाएँ होती थी वह, और एक तरफ पीड़ा, हा हा भारत दुर्दशा देखी न जाई, यह क्या है? यह पीड़ा ही है। तो इनका जो एक विचित्र संजोग है, वह जो उनकी कवित्व और सवैया जो है भारतेंदु की, उसमें इसका भरमार हमें देखने को मिलता है। मैंने आप लोगों को ज़िक्र बता बार बार मैं बता रहा हूँ कि जो भी भारतेंदु युगीन जो कविताएँ हैं, वह काशी नागरिक प्रचारणी सभा से जो भारतेंदु समग्र जो संपादित है, उसमें सारी कविताएँ संग्रहित है। मैं जो रसिकता और पीड़ा का जो संजोग है, इसको लेकर भारतेंदु युग कहते हैं कि जान सुजान मैं प्रीति करी सही कै जग की बहु भांति हसाई, त्यों हरिचंद जु जो जो कहो सो करयो चुप है करी कोटि उपाई। सो नहीं निबही उन सो उन तोरत बार कछू न लगाई, साची भई कहनावती आ अरी ऊँची दुकान की फीकी मिठाई। प्रकृति को उद्दीपन के रूप में यहाँ देखिए रसिकता और पीड़ा का जो संजोग था उसका यह उदाहरण है। आगे हम देखते हैं कि प्रकृति को उद्दीपन के रूप में भारतेंदु हरिश्चंद्र ने अपनी कविताओं में स्वीकार किया है। भारतेंदु हरिश्चंद्र की एक महत्वपूर्ण कविता है जिसमें वो वर्षा ऋतु का वर्णन करते हुए कहते हैं कि मासी अगाढ़ मासी अषाढ़ उमड़ी आए, बदरा ऋतु बरसा आई, अब बोले मोर शोर चहुदिसी घनघोर घटा छाई। इसमें वर्षा ऋतु का वर्णन करते हुए, प्रकृति का मनोहारी छटा का वर्णन करते हुए भारतेंदु ने अपनी कविताओं में दिखाने, दिखाया है। भारतेंदु की अधिकांश कविता ब्रज भाषा में है। भाषा के संदर्भ में भारतेंदु का मत है, अंग्रेजी पढ़ी के यद्यपि सब गुण होत प्रवीण, पै निज भाषा ज्ञान के बिन रहत हीन के हीन। अपनी भाषा अगर आपके पास नहीं है तो आप हीन से भी हीन हैं। अंग्रेजी पढ़िए, अंग्रेजी का विरोध, मैं पिछली कक्षा में इस बात का जिक्र किया था कि भारतेंदु हरिश्चंद्र ने अंग्रेजी का कभी विरोध नहीं किया है। अंग्रेजी पढ़िए, अंग्रेजी पढ़ के सब गुण, सभी गुणों को आप में प्रवीण होइए, पारंगत होइए, लेकिन अपनी जो भाषा है उसके बिना आप कभी प्रवीण नहीं हो सकते हैं, कभी धनी नहीं हो सकते हैं। इसलिए अपनी भाषा को के बल को बल भारतेंदु हरिश्चंद्र ने काफ़ी दिया है। ब्रज भाषा के अलावा उर्दू में उन्होंने अपनी लेखनी चलाई है। एक उदाहरण है, उनकी कविता है फूलों का गुच्छा, जिसमें उर्दू के भी कुछ शब्दावलियाँ जिसमें मिलती है, उसका आप लोगों के सामने मैं रखा हूँ। फूलों का गुच्छा जो है वह भी भारतेंदु समग्र में आपको यह कविता मिल जाएगी।
नहीं का बाकी वक्त नहीं है, जरा न जी में शर्माओ, लब पर जा है भला अब तो प्यारे मिलते जाओ। कहाँ गई वह पिछली बातें, कहाँ गया वह था जो प्यार, किधर छिपाया चाँद सा मुखड़ा दिखलाता जो यार। बेहोशी में घबरा घबरा करके यही कहता हूँ पुकार, मर्ज बढ़ गया बहुत इससे बचना अब है दुश्वार। इस कविता में हम देखते हैं कि उर्दू के भी काफ़ी शब्दावलियाँ आई हुई हैं। अगला है कि भारतेंदु की जो ब्रज भाषागत विशेषता को लेकर आचार्य वैसे तो बहुत सारे आलोचकों ने जिक्र किया है, लेकिन आचार्य रामचंद्र शुक्ल का विचार यहाँ पर काफ़ी महत्वपूर्ण है। वह भारतेंदु की जो ब्रज भाषागत विशेषता है उसको लेकर आचार्य रामचंद्र शुक्ल क्या कहते हैं कि भारतेंदु ने जिस प्रकार यह जो कोटेशन है, यह जो हिंदी साहित्य का इतिहास जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल की जो है उसी में यह वहाँ से ये लिया हुआ है। भारतेंदु ने जिस प्रकार हिंदी गद्य की भाषा का परिष्कार किया, उसी प्रकार काव्य की ब्रज भाषा का भी। उन्होंने देखा कि बहुत से शब्द जिन्हें बोलचाल से उठे कई सौ वर्ष हो गए थे, कवित्वों और सवैयों में बार बार बराबर लाए जाते हैं। इसके कारण कविता जनसाधारण की भाषा से दूर पड़ती जाती है। बहुत से शब्द तो प्राकृत और अपभ्रंश काल की परंपरा के स्मारक के रूप में ही बने हुए थे। चक्को, भुआल, ठायो, दीह, ऊनो, यह जो है अपभ्रंश की के जो शब्द हैं, लोय आदि के कारण बहुत से लोग ब्रज भाषा की कविता से किनारा खींचने लगे थे। दूसरा दोष जो बढ़ते बढ़ते बहुत बुरी हद तक पहुंच गया था, यह शब्दों के तोड़ मरोड़ और गढ़ंत के शब्दों का प्रयोग था। उन्होंने ऐसे शब्दों को भरसक कविता से दूर रखा और अपने रसीले सवैयों में, जहां मैं बोला बताया था अभी पीछे कि प्रेम से संबंधित जो कविता सवैयों हैं वही जिक्र है। उन्होंने ऐसे शब्दों को भरसक कविता से दूर रखा और अपने रसीले सवैयों में जहाँ तक हो सका बोलचाल की भाषा का व्यवहार किया। इसी से उनके जीवन काल में अनेक सवैयां सवैयों चारों ओर सुनाई देने लगे। उर्दू की गज़ल की शुरुआत भी भारतेंदु की कविताओं में हमें देखने को मिलती है। भारतेंदु ने काफ़ी उर्दू में गज़लें लिखी हैं। एक गज़ल आप लोगों के सामने मैं यहाँ पे रख रहा हूँ। फिर आई फसलें, फसलें मतलब ऋतु, गुल, गुल फूल को कहते हैं उर्दू में, उर्दू की शब्दावली है। फिर आई फसलें गुल फिर जख्म दह रह रह के पकते हैं, मेरे दागे जिगर पर सूरते लाला लहकते हैं। नसीहत है अबस ना सेह बयां नाहक ही बकते हैं, जो बहके दुख्तरेज से है वह कब इनसे बहकते हैं। भारतेंदु समग्र में यह जो उर्दू की जो गज़ल है वहाँ से आप लोग इसको पढ़ सकते हैं।
भारतेंदु युग में काव्य की भाषा को सरल सुबोध बनाने का प्रयास किया गया है। अभी आप लोगों को मैं बताया कि जो अपभ्रंश की जो शब्दावलियाँ थी, जो जनसाधारण जन लोग थे लोग थे, वह किनारे कटने लगते, लगे थे। लेकिन भारतेंदु युग के जो रचनाकार हैं, उनके जो रचना मंडल के जो रचनाकार हैं, उन्होंने सरल भाषा का प्रयोग किया, सुबोध, जिससे कि जो जनता है, जनता तक जो बातें हैं वह आसानी से सहज रूप में पहुँच सके। जनसाधारण में प्रचलित शब्दों का प्रयोग कर काव्य को जन सामान्य के निकट लाया गया। उर्दू में प्रचलित शब्दों का प्रयोग किया गया, क्योंकि उस समय की जो भाषा थी हिंदी और उर्दू दोनों मिश्रित थी। हास्य व्यंग के लिए अंग्रेजी के लिए शब्द, अंग्रेजी के शब्दों का प्रयोग भारतेंदु युग, भारतेंदु ने अपनी कविताओं में किया है। विष्णु वाहनी, यहाँ एक उदाहरण मैं दिया हूँ कि विष्णु वाहनी पोर्ट पुरुषोत्तम, यहाँ देखिए अंग्रेजी की शब्दावलियाँ का भरमार नजर आता है। विष्णु वाहनी पोर्ट पुरुषोत्तम भय मुरारी, सैम्पन, सैम्पन क्या है? पोर्ट, शिव गौरी गिरीश ब्रांडी क्रम विचारी। लोकोक्ति और मुहावरे का प्रयोग भाषा को सजीव और बोधगम्य बनाने के लिए भारतेंदु ने अपनी कविताओं में किया है। दोहा, चौपाई, हरिगीतिका जो छंद है, कवित्त आदि परंपरागत छंदों के अतिरिक्त लावनी, कजली व होली छंद का की भी का भी प्रयोग भारतेंदु की रचनाओं में मिलता है। वर्षा विनोद जो उनका एक जो कविता, उनकी एक कविता है, उसमें जो कजली का उदाहरण प्रस्तुत करते हुए भारतेंदु कहते हैं, प्यारी झलन पधारो झुकी आए बदरा, ओढ़ो सुरूख चुनरी तापे श्याम चदरा, देखो बिजुरी चमके बरसे अदरा, हरिचंद तुम बिन पिय अति कदरा। देखिए कितनी सरल और सहज भाषा का प्रयोग भारतेंदु ने अपनी कविताओं में किया है। इसीलिए हम भारतेंदु का जो समय काल है वह इसमें कह सकते हैं कि भारतेंदु युग में काफ़ी सहज एवं जो बोधगम्य जो भाषा थी उसका प्रयोग अधिक से अधिक देखने को उनकी कविताओं में मिलता है। लोक प्रचलित काव्य रूपों में भी रचनाएं मिलती हैं। अमीर खुसरो की तरह दो सखुने और चनाजोर गरम जैसी शैलियों का प्रयोग भारतेंदु ने किया है। कविता जन सामान्य की भाषा से सीधे जुड़ती है, कारण कि भाषा जो है सरल और सहज और सुबोधगम्य है। इसलिए अलंकारों की जो भरमार जो रीतिकाल में हमें देखने को मिलती है उस पर कोई ध्यान नहीं दिया गया, किंतु जो कुछ कहीं-कहीं अर्थालंकारों का प्रयोग हम भारतेंदु की रचनाओं में देखते हैं वह काफ़ी सफल नजर आता है।
एक उनकी जो महत्वपूर्ण बात है, बांग्ला का जो एक छंद है जिसका नाम है पयार। पयार छंद का प्रयोग भारतेंदु ने अपनी कविताओं में खूब किया है। काव्य रूप मूलतः मुक्तक, जो उस समय का काव्य था, भारतेंदु युगीन काव्य था, वह मुक्तक मुक्तक था। भाषा की चिंता मुख्य रूप से उनकी रचनाओं में, उस युग की रचनाओं में देखी जा सकती है। निज भाषा उन्नति अहे, सब उन्नति के मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटे नहीं को सूल। अगर आपको अपनी भाषा, निज भाषा हिंदी अगर नहीं है, नहीं आपके पास है, तो वह आपके जीवन में एक कलंक जैसा ही रहता है। इसलिए बिन, बिना अपनी भाषा के कुछ नहीं होने वाला है। इस प्रकार हम कह सकते हैं, जो निष्कर्ष रूप में, निष्कर्ष की अगर हम बात करें, तो कह सकते हैं कि भारतेंदु के व्यक्तित्व और काव्य की महत्ता यह है कि प्राचीन को आत्मसात करके उन्होंने नवीन की सृष्टि की। प्रेम संबंधी कवित्व सवैयों से स्पष्ट होता है, जो पीड़ा और सौंदर्य की जो वहाँ पे मैंने बात किया था, कवित्व और सवैयों से स्पष्ट होता है कि वे भक्ति और रीतिकाल दोनों के सपने एक साथ देखते थे। साथ ही राष्ट्रीयता, समाज सुधार और हास्य व्यंग पर लेखनी चलाने के कारण वे नवयुग के जन्मदाता भी सिद्ध हुए। वे भाषा प्रेमी, भाषा के प्रचारक और उन्नायक थे। 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में हम अगर देखते हैं तो भारतेंदु अकेले महाकवि नजर आते हैं। 19वीं सदी के आधुनिक विचारों का प्रारंभिक चरण जो है वह भारतेंदु की रचनाओं से हम मानते हैं। नवजागरण की चिंता और चेतना से संचालित 19वीं जो सदी थी, मध्यकालीन विचारों को क्रमशः छोड़ते हुए नवीन विचारों को आत्मसात करने के लिए खड़ी बोली हिंदी का प्रयोग या यूँ कहें कि माध्यम बनाती है। अपने नाटकों भारतेंदु ने भारतेंदु ने कविताओं के अतिरिक्त अन्य भी साहित्य की रचना किए हैं। नाटक, पत्रकारिता, निबंध। एक बात यहाँ पे महत्वपूर्ण मैं जिक्र किया हूँ, अपने नाटकों, पत्रिकाओं, निबंधों आदि के माध्यम से भारतेंदु युगीन रचनाकारों ने खड़ी बोली हिंदी को राष्ट्रीय भाषा के रूप में गद्य पद्य की भाषा से जोड़ दिया।
पहले जो था पद्य की भाषा ही थी, लेकिन 19वीं सदी का जो नवजागरण की जो देन थी, नवजागरण में नए नए विचारों का जो उद्बोधन हुआ, उसमें गद्य और पद्य की जो भाषा थी उसे जोड़ दिया। इस संदर्भ में आचार्य रामचंद्र शुक्ल का महत्वपूर्ण यहाँ पे प्रासंगिक उनका एक कोट है कि जब भारतेंदु अपनी मजी हुई परिष्कृत भाषा सामने लाए तो हिंदी बोलने वाली जनता को गद्य हेतु खड़ी बोली का साहित्यिक रूप मिल गया। यह भाषा के स्वरूप का प्रश्न नहीं था, बल्कि भाषा का स्वरूप ही स्थिर हो गया। यहाँ मित्रों एक बात महत्वपूर्ण है यह कि जब रामचंद्र शुक्ल कहते हैं कि भारतेंदु युग, भारतेंदु अपनी मजी हुई परिष्कृत भाषा सामने लाए तो हिंदी बोलने वाली जनता को गद्य हेतु खड़ी बोली का साहित्यिक रूप मिल गया। पहले हमें जो श्रृंगारिकता से एकदम लबरेज जो भाषा थी, जो अपभ्रंश अवहट्ट प्राकृत से जुड़ी हुई थी, जिसका मैं जिक्र उदाहरण स्वरूप आप लोगों के सामने मैं रखा था, उसका जो पुट है उससे हिंदी बोलने वाली जो जनता थी, जैसे भारतेंदु युग का आगमन हुआ, हिंदी बोलने वाली जो जनता, वो गद्य हेतु जो खड़ी बोली का जो साहित्यिक रूप मिल गया, वह भाषा के स्वरूप का प्रश्न नहीं, बल्कि भाषा का स्वरूप ही स्थिर हो गया था। मित्रों, आज आप लोगों के सामने मैं भारतेंदु की काव्यगत और भाषागत, काव्य भाषागत और शिल्पगत विशेषताओं की चर्चा किया, जिसमें मैं भाषा से लेके शिल्प, उसकी भावबोध से संबंधित जो भी विशेषताएं थी उसका मैं जिक्र किया। वह आज भी 19वीं सदी की जो भारतेंदु युगीन जो कविताएं हैं, वह आज 20वीं सदी में, 21वीं सदी में भी वह प्रासंगिक है। देश की, समाज की वह सभी प्रश्नों को भारतेंदु ने अपनी रचनाओं में बखूबी तरीके से उठाया है। तो हम यह जो इकाई है, इस इकाई के माध्यम से हम यह कई तरह के भावबोध को हम समझ सकते हैं। इसमें एक जो है भारतेंदु युग की जो काव्यगत भाषा है, उसकी शिल्पगत भाषा है। भारतेंदु युग आधुनिक युग के बुनियाद के रूप में नज़र आते हैं। उस युग में जो भी सामाजिक, साहित्यिक, राजनीतिक, आर्थिक सभी प्रकार का जो जो प्रश्न था वह जो उनके साहित्य में हमें देखने को पर्याप्त मात्रा में मिलता है। आज इक्कीसवीं सदी में भी या भारतेंदु युग के बाद जैसे द्विवेदी युग आता है, द्विवेदी युग के बाद छायावाद, तो छा द्विवेदी युग भी भारतेंदु युग से ही विषय वस्तु को ग्रहण करता है। वहाँ से और उसके उसमें आधुनिकतापन का भाव जो है आगे झलकता है। लेकिन इन सभी की देन हम भारतेंदु युग की कविताओं में हम देखते हैं। भारतेंदु युग जो नवजागरण नवजागरण की चिंता का मैं जिक्र किया, नवजागरण कई स्तरों पे था। स्त्रियों को लेकर जो नवजागरण था, स्त्रियां कई बंधनों में बंधी हुई थी। बंगाल में देश के कोने कोने में नवजागरण के लिए कई तरह के आंदोलन हुए। आप आर्य समाज, नव राजा राम मोहन राय ने काफ़ी उसमें प्रयास किया, या राजा राम मोहन राय का जो जो आंदोलन था, इसमें नवजागरण ने काफ़ी स्त्रियों को अलग तरह का एक छुटकारा, बंधन से मुक्त कराने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। कई कुरीतियों को उन्होंने उस पर प्रहार करने की, उस उस पर छोड़ने की, उसको साहित्य में उन्होंने कई तरह के प्रश्न उठाए। मित्रों, आज मैं इतना ही कहता हूँ और अपनी वाणी को विराम देता हूँ। नमस्कार।
स्वाध्यायः परमं तपः।